Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं KKR versus Delhi Capitals IPL match जो कि आज खेला जाएगा शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, क्या है इंजरी कंसर्न, क्या हो सकते हैं मेजर चेंजेस, कौन से प्लेयर हैं जो आपको ग्रैंड लीग विन करा सकते हैं, क्या रहेगी हमारी स्मॉल लीग की टीम और क्या होगी Exchange 22 multi bagger picks, सब हम इसी वीडियो में बात डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आप लोगों के लिए कि हम जल्द ही गिव अवे स्टार्ट करने वाले हैं। सो आपने करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आपने बेल आइकन को दबानी है, दबा दो, क्योंकि वही लोग पार्टिसिपेट कर पाएंगे जो लोग शेयर कर रहे हैं चैनल या जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है। सो सब्सक्राइब करना कंपलसरी है गिव अवे ज्वाइन करने के लिए। और साथ ही साथ आप हमारे साथ telegram channel पर जुड़ जाओ, Fantasy Fortune सर्च कर लो और आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आ जाएगा। यहीं पर आपको फाइनल टीम्स, छोटी से छोटी इंजरी न्यूज़, छोटी से छोटी अपडेट, ग्रैंड लीग के पिक्स और अगर कोई ऐप पर कोई अच्छा ऑप्शन आया हुआ है या ऑफर आया हुआ है, सब हम यहीं पर बता देते हैं क्योंकि ये इजी रहता है। अगर हम जैसे अगर आज की बात करें सो myfab11 80% आपको कैश बोनस दे रही है। सो सपोज आपने मिनिमम सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ ऐड करने हैं मिनिमम। सो अगर आप हंड्रेड रुपीज़ ऐड करते हो सो अस्सी रुपये आपको कैश बोनस मिल जाएगा, जो आपके लिए बहुत फ़ायदा कर सकता है। सो आप उसे अवेल कर सकते हो। अगर आपने अभी तक myfab11 download नहीं करी, कर लो। Fortune कोड जो है, refer code use करोगे, उसका अलग से बोनस आपको फिफ्टी मिल जाएगा। सो आपने telegram channel पर ज़रूर जुड़ जाना है और गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अगर हम बात करें वेन्यू की, वेन्यू है शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी। यहाँ पर जैसा मैं आपको पिछले तीन चार वीडियो से बता रहा हूँ, आईपीएल बदल चुका है। पहले जहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीत रही थी, अब चेजिंग टीम विन कर रही है। सो अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, आप क्या कर सकते हो कि जो टीम पहले बॉलिंग कर रही है उनके तीन बॉलर से तीन से चार बॉलर लेके जा सकते हो और आपको काफ़ी इसमें फ़ायदा हो सकता है। अगर हम बात करें शेख जायद स्टेडियम, ये काफ़ी बड़ा स्टेडियम है। सो यहाँ पर दुबई और शारजा के मुकाबले ये स्टेडियम बड़ा है और जो पिच भी है वो थोड़ी स्लो हो चुकी है। सो रन मेकिंग यहाँ पर इतनी ईजी नहीं होने वाली है। सो जो क्लास प्लेयर जो आपको बड़ी इनिंग खेल कर दे सकते हैं वो आप उनके साथ जाइए, बाकी आप बॉलर्स को पिक करें, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा हो सकता है। अगर हम बात करें टीम न्यूज़ की, तो टीम न्यूज़ में हमारे पास इंफॉर्मेशन जो है वो ये है कि आंद्रे रसल अगर फिट हैं सो वो आज का मैच खेल सकते हैं। ये हमें मैच के टाइम पता चलेगा। और नारायण को भी टीम आज मौका दे सकती है। नारायण फिट हैं, लेकिन क्योंकि उनका बॉलिंग एक्शन रिपोर्ट कर दिया गया था सो टीम जो है वो रिस्क नहीं ले रही है उन्हें खिलाने का, क्योंकि अगर एक और बार उनका बॉलिंग एक्शन रिपोर्ट कर दिया सो वो बैन हो जाएंगे। सो इसलिए नारायण को जो है वो बाहर बिठाया गया था। अगर आज रसल और नारायण दोनों खेल सकते हैं बेंटन और कमिंस की जगह, और अगर रसल फिट हैं तो वो तो डायरेक्टली आ जाएंगे, कमिंस और नारायण में एक खेलता हुआ नजर आ सकता है। दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो लास्ट मैच में इन्होंने नोकिया को जो है वो रेस्ट दिया था।
इस मैच में हो सकता है रबाडा को रेस्ट मिल जाए या हो सकता है टीम सेम कॉम्बिनेशन के साथ चली जाए। मुझे लगता है कि सैम्स को एक मौका और मिल सकता है इस मैच में और रबाडा और नोकिया में से कोई एक जो है वो रेस्ट कर सकता है। अगर हम बात करें player battle की, ये वो चीज़ है कि कौन सा प्लेयर किसके अगेंस्ट कैसा परफॉर्म करता है, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। शुभमान गिल की बात करें सो रबाडा, अक्सर और अश्विन ने तीनों ने अभी तक आउट ही नहीं किया है शुभमान गिल को, सो आपके लिए इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकती है इस मैच में, ध्यान रखना। नीतीश राणा को रबाडा ने दो ही बॉल डाली है और अभी तक आउट नहीं किया है। अक्सर इन्हें ज़रूर तंग करते हैं कि 16 बॉल में 12 रन देकर एक बार आउट किया है, लेकिन अश्विन को राणा बहुत तंग करते हैं, 22 बॉल पे तिरपन रन बनाए हैं अभी तक। कार्तिक की बात करें सो कार्तिक को रबाडा, अक्सर और अश्विन ने तीनों ने एक एक बार आउट किया है और रबाडा ने तो महज आठ बॉलों में एक बार आउट किया हुआ है। रसल की बात बताऊं तो रसल को रबाडा ने 20 बॉल डाली है जिसमें 45 रन बनाए हैं रबाडा ने और दो बार आउट किया। उनमें से एक बार जो आउट किया था वो सुपर ओवर में था लास्ट ईयर, दोनों टीम्स का सुपर ओवर हुआ था, ये था फिरोज शाह कोटला में, जो अब अरुण जेटली स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। मैं वहीं पर था, ग्राउंड पर ही था और मैच देख रहा था। मैंने उस मैच में कैप्टन पृथ्वी शॉ को बनाया हुआ था जो 99 कर कर गए थे। मैं ग्रै मेगा ग्रैंड लीग मिस करी थी उस मैच में, मुझे अभी भी याद है, और बहुत अमेजिंग मैच हुआ था और मज़ा आ गया था देखकर। सो उम्मीद है आज भी एक अच्छा मैच हमें देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें अक्सर की बहुत पिटाई करते हैं रसल, चार ओवर में बावन रन बनाए हैं और एक बार आउट हुए हैं, लेकिन अश्विन ने इन्हें सिर्फ छः बॉल में एक बार आउट किया हुआ है। धवन की बात करें सो नारायण ने इन्हें दो बार आउट किया है। कुलदीप के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल करते हैं धवन और सिर्फ दो बार दो बार आउट भी हो चुके हैं सिर्फ सैंतीस बॉल में। रसल ने इनका एक बार आउट किया और चक्रवर्ती ने लास्ट मैच में आउट किया था। और एक और चीज़ बता दूं कि धवन जो है वो स्पिनर के अगेंस्ट थोड़ा स्टार्टिंग के फेजेस में स्ट्रगल कर रहे थे कि कैच आउट हो रहे थे स्वीप मारने के चक्कर में, लेकिन पिछले चार मैच में दो पचास, दो हंड्रेड क्या गजब की फॉर्म में चल रहे हैं धवन, और आज के मैच में भी एक अच्छी पिक आपके लिए हो सकती है। लेकिन इन्हें जो है फर्गुसन भी अच्छा तंग कर सकते हैं, जिनका ओडीआई में आमना सामना हुआ है और वहाँ पर थोड़ा डोमिनेट किया था फर्गुसन ने, सो ध्यान रखना। पृथ्वी शॉ का सामना कुलदीप यादव से हुआ है और 11 बॉल में 25 रन बनाए हैं, सो एक आ, अच्छा रिकॉर्ड है इनका। अय्यर को पांच बार आउट कर चुके हैं रसल, सो अगर रसल नहीं खेलते सो अय्यर बहुत अच्छे पिक आपके लिए बन जाएंगे, अदरवाइज रसल के सामने थोड़ा सा स्ट्रगल कर सकते हैं अय्यर। बाकी पंत है, पंत को नारायण ने एक बार, कुलदीप ने दो बार और रसल ने भी दो बार आउट किया है। अब हम चलते हैं dream 11 की तरफ, जहां पर हम एनालिसिस करेंगे ईच प्लेयर का। सो, अगर हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में पंत है और दिनेश कार्तिक है, दोनों ही बहुत अच्छे प्लेयर हैं। कार्तिक थोड़े इनकंसिस्टेंट है, इनका डाउन भी नहीं पता, लेकिन दिल्ली के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, तो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। लेकिन पंत का बताऊं तो पंत इंपॉर्टेंट है इस मैच में।
रीज़न इज़ अभी तक बहुत बड़ी इनिंग खेली नहीं है पंत ने, लेकिन आपको ठीक ठाक पॉइंट्स तब भी दे रहे हैं। और साथ ही साथ दिल्ली की एक हैबिट है इस सीज़न में, वो विकेट्स बहुत गिराती है, मतलब इनके जो बॉलर्स हैं वो काफ़ी विकेट्स लेते हैं। और साथ के साथ कोलकाता की भी एक आदत है कि वो भी विकेट्स बहुत खोती है। सो अभी तक अगर हमने देखा कोलकाता में हर मैच में कमिंस की बैटिंग आई है, सो इससे पता चलता है कि हर मैच में सात आठ विकेट, छः सात विकेट एवरेज जो है वो कोलकाता के गिर रहे हैं। सो उस केस में विकेट कीपर जो है वो काफ़ी कैचेज या स्टंपिंग के पॉइंट्स दे सकता है, जैसा हमने कल डीकॉक का देखा। कल चेन्नई के आप देख सकते हो कितना कम स्कोर बनाया और उसी की वजह से मैच, मतलब जब फर्स्ट इनिंग खत्म हुई 40 से 50 पॉइंट विकेट कीपिंग सेक्शन से दे चुके थे डीकॉक। सो इतने इंपॉर्टेंट कीपर बन जाते हैं अगर दूसरी टीम के विकेट्स गिरते हैं तो। सो, अगर हम बात करें बैटिंग सेक्शन में, हमारे पास धवन है जो बहुत ही प्राइम फॉर्म में है और एक अच्छी चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन चाहे ना बनाएं, क्योंकि फर्गूसन के अगेंस्ट मुझे लगता है फर्गूसन आज इन्हें तंग कर सकते हैं। अय्यर की बात करें, अय्यर बहुत अच्छे प्लेयर हैं और इस मैच में watch out for Shreyas Iyer. Her match में इन्हें डबल डिजिट का स्कोर इन्होंने किया है, बहुत बड़ी इनिंग सिर्फ एक दो मैच में ही खेली है। सो इस मैच में मुझे लगता है अय्यर काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। शुभमान गिल, जैसा कि बताया कि अभी तक जो तीन बॉलर का आमना सामना हुआ है उनके अगेंस्ट स्ट्रगल नहीं करी है। सो मुझे लगता है कि गिल आज एक बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। मॉर्गन का बताऊं, सिलेक्शन 72% है, लेकिन अगर आपको टीम में आप इन्हें सिर्फ तब लो अगर आपको लगता है के के आर के आज भी विकेट्स जो है टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा, तब आप इन्हें टीम में लो, अदरवाइज आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि कोई मतलब नहीं है एक ऐसे प्लेयर को हर मैच में अपनी टीम में लेना जो आपको थर्ड डाउन पर आकर दे रहा है। वो अभी तक इसलिए अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं क्योंकि मॉर्गन प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन इन्हें चांस मिल रहा है क्योंकि हर मैच में टॉप ऑर्डर आते ही आउट हो जाता है। लेकिन जिस मैच में टॉप ऑर्डर थोड़ा अच्छा खेल गया तो हो सकता है मॉर्गन की इतनी बैटिंग आए ना, या हो सकता है बिल्कुल भी ना आए। सो अगर आपको लगता है कोलकाता आज बिल्कुल वन साइडेड हारने वाली है, सो आप मॉर्गन को टीम में लें, अदरवाइज आप इन्हें ड्रॉप कर दें। पृथ्वी शॉ बहुत बड़ी ग्रैंड लीग पिक है, कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस है, आपकी टीम में सीधा सीधा कैप्टन बनाओ। मैंने अभी तक पृथ्वी शॉ को कभी नहीं देखा है कि वो इतनी जल्दी, मतलब इतना लगातार इतना फ्लॉप हुए। ये प्लेयर इनकंसिस्टेंट है थोड़ा, लेकिन ये बड़ी इनिंग्स खेलता है, जैसे दो मैच में एक बार, लेकिन अभी तक तो पिछले चार मैच में शायद इन्होंने ग्यारह रन ही बनाए हैं। सो आज के मैच में एक बहुत बड़ी पिक है, क्योंकि पिछले मैच में कुछ सवाल भी उठ रहे थे कि बहुत हो गया, अगर आप शॉ नहीं चलते सो इन्हें ड्रॉप कर दिया जाए। लेकिन भाई शॉ का नाम बहुत है, ये वो प्लेयर है जो बारह साल की उम्र में इन्होंने शायद एस जी के साथ इकतीस लाख रुपए की डील, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वो साइन करी थी बारह साल की उम्र में। पंद्रह साल फिर इन्होंने स्कूल क्रिकेट में वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया था, कुछ पाँच सौ रन इन्होंने बनाए थे कुछ। सो बहुत अच्छे प्लेयर हैं ये, मुंबई सर्किट में नाम बहुत हैं, इन्हें ट्राई कर लेना।
त्रिपाठी और राणा दोनों ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन की। और इनफैक्ट मैं कहूँगा आप इन तीनों को एक टीम में ले सकते हो। शॉ, त्रिपाठी और राणा को बहुत कम लोग ये वाला कॉम्बिनेशन लेकर आएंगे ग्रैंड लीग में। टॉम बैंटन खेलते हैं सो एक अच्छी पिक है क्योंकि बड़ी इनिंग खेल सकते हैं, लेकिन अभी तक स्ट्रगल करा है, दोनों मैच में रन नहीं करे हैं। और हेटमायर की बैटिंग इतनी नहीं आ रही है, लेकिन बैटिंग आएगी तो रन बना सकते हैं। अगर हम बात करें ऑलराउंडर सेक्शन में हमारे पास स्टोइनिस है। अगर देखो यार, जब जब मुझे लगता है कि पहले जब आ, अब क्योंकि अब पंत वापस आ गए हैं, सो मुझे लगता है कि हेट स्टोइनिस की बैटिंग के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, लेकिन बॉलिंग से आपको ये अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं और बैटिंग आएगी तो स्टोइनिस रन करेंगे, ये बात होती है। लेकिन हो सकता है इस मैच में इतनी बैटिंग इनकी ना आए, सो आपके लिए लेकिन अच्छी चॉइस है, आप इन्हें कंसीडर कर सकते हो क्योंकि ऑलराउंडर में बहुत अच्छी चॉइस वैसे भी इस मैच में नहीं है। अक्षर पटेल काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं जो आपको विकेट्स, फील्डिंग और बैटिंग तीनों से पॉइंट्स दे सकते हैं। एक ट्रू ऑलराउंडर मैं इन्हें कहूँगा। अगर हम बात करें रसल खेलते हैं सो नो डाउट आपकी टीम में होने चाहिए क्योंकि ये वो प्लेयर है जो कभी भी अपने दम पे मैच पलट सकता है। डैनियल सैम्स कैप्टन की चॉइस, बहुत अच्छे प्लेयर, बहुत अच्छे ऑलराउंडर, चार ओवर आपको करके देंगे, ज़रूरत आने पर बैटिंग अच्छी कर लेते हैं। सो खेलते हैं, सिलेक्शन सिर्फ ग्यारह परसेंट, आप इन्हें कैप्टन ट्राई करो क्योंकि अगर ये चार ओवर कर रहे हैं और कोलकाता के अच्छे खासे विकेट्स गिरते हैं और डेथ में भी ये बॉलिंग कर लेते हैं, सो मुझे लगता है दो से तीन विकेट ले सकते हैं ईजिली, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और अभी लोगों का ध्यान नहीं है, यही टाइम है अच्छा आप इन्हें यूटिलाइज कर सकते हो। नारायण की बात करें, खेलते हैं सो ट्राई कर लेना, अदरवाइज ज़रूरत नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में हमारे पास है रबाडा, हर मैच में विकेट इनके होते हैं, सो ये खेलते हैं, सो आपकी टीम में बिल्कुल होने चाहिए। कैप्टन वाइस कैप्टन बहुत अच्छी चॉइस है अलॉन्ग विद फर्गूसन, ये दोनों मस्ट पिक हैं और ये दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में दोनों में। कमिंस जो हैं ये एक अच्छे ऑलराउंडर की तरह कर रहे हैं काम, क्योंकि बॉलिंग से विकेट्स नहीं मिल रहे हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं कि बॉलिंग नहीं से विकेट नहीं मिल रहे हैं, सवाल बहुत उठ रहे हैं और ये चाहेंगे अच्छा परफॉर्म करना, इससे पहले इन्हें बाहर किया जाए क्योंकि आज चांसेस बन रहे हैं। और अगर आज नहीं, आज भी अच्छा नहीं, सपोज आज खेलते हैं और आज फिर अच्छा नहीं करा तो भाई किसी भी बड़े प्लेयर को बुरा लगेगा कि वो अपनी परफॉर्मेंस की वजह से बाहर बैठे। सो एक अच्छा प्लेयर है और ट्राई कर लेना इन्हें। अश्विन आज के मैच में अच्छे हो सकते हैं क्योंकि सामने नीतीश राणा है, भले ही नीतीश राणा के अगेंस्ट रिकॉर्ड इनका अच्छा नहीं है, लेकिन लेफ्टी हैं और ये ऑफ स्पिनर हैं, सो ये कभी भी वापसी कर सकते हैं। और साथ ही साथ सामने मॉर्गन भी होंगे, सो मॉर्गन और नीतीश राणा के ऑफ स्पिनर जो हैं लेफ्टी को अच्छा बॉलिंग करते हैं, मोस्टली इनका रिकॉर्ड अच्छा रहता है, सो अश्विन एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। नॉर्चे खेलते हैं, सो ये आपकी टीम में होने चाहिए।
चक्रवर्ती, देखो यार मुझे कोई खास बॉलर नहीं लगता है ये, लेकिन अब अब देखा जाए KKR, चाहे वो कार्तिक हो चाहे मॉर्गन हो, इनसे इतना लगाव है, चाहे मैच कैसा भी हो ये चार ओवर पूरे करते ही करते हैं। अब जो प्लेयर चार ओवर कर रहा है वो कभी एक से दो विकेट भी लेके चला जाता है, क्योंकि कभी कभी बैट्समैन खुद भी विकेट दे देते हैं, कभी कभी इन्होंने भी अच्छी बॉल डाली है, ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल ही बेकार है। सो चार ओवर ये करके दे रहे हैं, इस वजह से ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, क्योंकि कोई भी बॉलर के गारंटी चार ओवर नहीं होते, लेकिन ये तो चार ओवर कर ही रहे हैं। कुलदीप यादव इनसे मुझे लगता है बहुत अच्छे बॉलर हैं, लेकिन उनके ऊपर बिल्कुल ऐसा है जैसे दुश्मनी हो गई हो कि उन्हें तो या तो खिलाते नहीं या खिलाते हैं तो ओवर नहीं देते। आप पंद्रहवें पंद्रहवें ओवर में या सत्रहवां ओवर एक आधा ओवर दे के उन्हें फिर कर देते हो साइड लाइन, और यहाँ पर चक्रवर्ती जैसा नया बॉलर आपको चार चार ओवर दे रहा है। सो इसी ये ही कुछ रीजंस हैं मुझे लगता है जो KKR अभी तक कॉम्बिनेशन ही नहीं बना पाया है। टूर्नामेंट खत्म होने को आया है, इनका यही नहीं पता है कि आज इस मैच में खेलने कौन वाला है। सो, मुझे लगता है कि कुलदीप यादव को इन्हें चांस देना होगा, उनके प्रॉपर ओवर कराने होंगे अगर KKR को कोई चांस लगता है कि वो आगे क्वालिफाई कर जाएंगे, वरना बहुत लेट हो सकती है। प्रसिद्ध कृष्णा विकेट टेकिंग बॉलर है, इन्हें आप ट्राई करना, ये अच्छा आपको रिटर्न दे सकते हैं। तुषार पांडे ने अभी तक जो बॉलिंग करी है वो ठीक ठीक करी है। पिछले मैच में गेल के हथ तो चढ़ गए थे, जिन्होंने काफ़ी पिटाई कर दी थी, बट यंगस्टर हैं, सीखेंगे और आपको अच्छे बॉल ऑप्शन दे सकते हैं। कुलदीप यादव खेलते हैं, सो अब वही बात इन्हें ओवर ही नहीं करा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप जिगरा रख के इन्हें टीम में ले सकते हो या कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, क्योंकि यार इन्हें चार ओवर प्रॉपर मिलेंगे, सो ये दो से तीन विकेट किसी भी मैच में ले सकते हैं। बाकी और कोई नहीं लगता कोई खेलेगा खेलेगा सो आपको टेलीग्राम पर बता दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं Exchange 22 App की। ये है Exchange 22 App के प्रीमियम मल्टी बैगर पिक्स। आपको इस मैच में चार प्लेयर में से मॉर्गन, राणा, धवन और अय्यर में से किसी एक को आप चाहो तो दो को भी ले सकते हो, आपने सेलेक्ट करना है। अगर वो प्लेयर विन करता है सो इसका एक शेयर जो है पचास रुपये का है, आपको उसके एस्टिमेट रिटर्न के अगेंस्ट आपको पैसे मिल जाएंगे। लेकिन इसकी अगर आपको नहीं पता ये क्या है सो आपको इसकी वीडियो जो है वो वीडियो के एंड में एक छोटी सी वीडियो है वो पॉपअप हो जाएगी, आप उसे देखकर समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं Exchange 22 app. Fortune code use करोगे तो आपको Bonus मिल जाएगा। सो मैं अय्यर और धवन को रिकमेंड करूंगा इस मैच में। अय्यर को फेवरेट, सेकंड अगर मेरी कोई पिक होगी सो वो धवन है, फिर मैं नीतीश राणा और फिर मॉर्गन। मॉर्गन सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि मॉर्गन प्लेयर शायद सबसे अच्छा इनमें हो, लेकिन मॉर्गन की बैटिंग नीचे आती है। सो जिस प्लेयर की बैटिंग नीचे आती है, ऐसा नहीं है कि वो रन नहीं कर सकते, लेकिन चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं कि वो चारों में टॉप करेंगे। और ऊपर से धवन तो बहुत ही अच्छी फॉर्म में है और अय्यर इस मैच में मुझे लगता है कि अच्छा कर सकते हैं। सो मैं रिकमेंड करूंगा अय्यर या धवन में से अगर आप कोई लेना चाहो तो ले सकते हो। अगर हम बात करें अपनी small league team की, सो बॉलर से ही स्टार्ट करते हैं। मेरे पास रबाडा होंगे, फर्गुसन होंगे, कमिंस खेलते हैं मैं लूंगा क्योंकि आपको बैटिंग से पॉइंट दे देते हैं, बॉलिंग में चार ओवर करके दे रहे हैं, किसी भी मैच में अच्छी वापसी कर सकते हैं। सो ये प्लेयर आपकी टीम में होने चाहिए।
मैं यहाँ से थोड़ा सा रिस्क लेकर सैम्स को अपनी टीम में लूँगा। अगर रसल खेलते हैं तो रसल लूँगा। आप स्टोइनिस के साथ जा सकते हैं क्योंकि वही सेफ पिक है या अक्षर पटेल। सैम्स थोड़ी डिफरेंशियल पिक है। नारायण भी खेलते हैं तो उन्हें भी ट्राई कर सकता हूँ, वो आपको टेलीग्राम पर ही इन्फॉर्मेशन मिलेगी। यहाँ पर मैं धवन, अय्यर, गिल ये लेने ही लेने हैं। पंत हमने ऑलरेडी सेलेक्ट कर ही लिया है। अब हमारे पास तीन ऑप्शन बचते हैं। मैं यहाँ से सोच रहा हूँ कि अश्विन को ले लूँ मैं अपनी टीम में, और यहाँ से मेरे पास दो बैट्समैन बचते हैं जिसमें मैं शॉ और त्रिपाठी के साथ जा सकता हूँ। मेरी कुछ टीम ऐसी नज़र आ रही है अभी के लिए, लेकिन ये डिपेंड करेगा कि पहले बैटिंग कौन कर रहा है और टीम न्यूज़ क्या है, वो आपको टेलीग्राम पर ही फाइनल टीम मिलेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें सो धवन, अय्यर, गिल, रबाडा, फर्गुसन और पंत, ये कुछ अच्छे ऑप्शन है आपके लिए स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग की बात करें, पंत ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे हैं, सैम्स काफ़ी अच्छे हैं, पृथ्वी शॉ अच्छे हैं, त्रिपाठी और कमिंस भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं ग्रैंड लीग में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई। पसंद आई है तो शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करके बताओ क्या आज KKR वापसी करेगा या फिर Delhi easily one sided match win कर जाएगा। और गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, जल्दी आपको गिव अवे की डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। Thank you guys.